कर्नाटक में एक बार फिर टमाटर चोरी का मामला सामने आया है। यहां के कोलार से राजस्थान के लिए निकला 21 लाख रुपए के टमाटरों से भरा ट्रक रहस्यमय तरीके से गायब हो गया है। ट्रक के मालिक के मुताबिक 27 जुलाई को दो व्यापारियों ने कोलार एपीएमसी यार्ड से राजस्थान के जयपुर तक टमाटर ले जाने के लिए ट्रक बुक किया था। ट्रक को शनिवार रात जयपुर पहुंचना था, लेकिन सोमवार तक वो अपनी मंजिल पर नहीं पहुंचा। ड्राइवर के फोन से भी संपर्क नहीं हो पा रहा है। टमाटर चोरी होने की आशंका के बाद व्यापारियों ने कोलार में एफआईआर दर्ज कराई है।